हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है एक Supreme Court के एक अहम फैसले पर, जिसमें कि Supreme Court ने कहा है कि IPC के सेक्शन 498A जो कि दहेज प्रताड़ना मामला है, जिसमें कि Supreme Court ने कहा है कि IPC की धारा 498A दहेज प्रताड़ना मामले में गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी, इसका फैसला पुलिस ही तय करेगी। IPC की धारा 498A दहेज प्रताड़ना मामलों में Supreme Court ने एक अहम फैसला सुनाया। Supreme Court ने ऐसे मामले में गिरफ्तारी होगी या फिर नहीं होगी, ये तय करने का अधिकार पुलिस को वापस दे दिया है। Supreme Court ने कहा है कि हर राज्य के डीजीपी इस मुद्दे पर पुलिस अफसरों और कर्मियों में जागरूकता फैलाएं और उन्हें ये बताया जाए कि Supreme Court ने गिरफ्तारी को लेकर जो सिद्धांत दिए हैं वो क्या हैं। जानेंगे वो सिद्धांत क्या हैं और क्या है ये अहम फैसला, जानेंगे। शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। गिरफ्तारी से पहले दहेज प्रताड़ना की जांच के लिए सिविल सोसाइटी की कमेटी बनाने की गाइडलाइंस को हटाया गया है, लेकिन Supreme Court ने ये कहा कि पति और उसके रिश्तेदारों के संरक्षण करने के लिए जमानत के रूप में अदालत के पास अधिकार मौजूद हैं। Supreme Court ने ये कहा कि कोर्ट इस तरह के आपराधिक मामलों की जांच करने के लिए सिविल कमेटी नियुक्त नहीं कर सकता, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। Supreme Court में तीन जजों की बेंच ने दो जजों की बेंच के फैसले को अमेंडमेंट किया और कहा कि इस तरह कोर्ट कानून की खामियों को नहीं भर सकता और ये कार्यपालिका द्वारा कानून लाकर ही संभव है। Supreme Court ने कहा कि दोनों पक्षों के बीच बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। Supreme Court ने दोहराया कि अगर दोनों पक्षों में समझौता हो जाता है तो कानून के मुताबिक वो हाई कोर्ट जा सकते हैं। अगर पति कोर्ट में अग्रिम जमानत दाखिल करता है तो केस की उसी दिन सुनवाई की जा सकती है। गिरफ्तारी को लेकर Supreme Court के गाइडलाइंस में Supreme Court ने कहा कि सीआरपीसी के धारा 41 में गैर जमानती अपराध में गिरफ्तारी को लेकर संतुलन कायम किया गया है। मनमानी गिरफ्तारी को रोकने के लिए सीआरपीसी की धारा 41 में साफ प्रोविज़न है कि अगर पुलिस किसी को गिरफ्तार करती है तो पर्याप्त कारण भी बताएगी और न गिरफ्तार करने का भी कारण बताएगी। पिछले साल जुलाई में Supreme Court ने अपने फैसले में कहा था कि IPC की धारा 498A यानी कि दहेज प्रताड़ना मामले में गिरफ्तारी सीधे नहीं होगी। Supreme Court ने कहा था कि दहेज प्रताड़ना मामले को देखने के लिए हर जिले में एक परिवार कल्याण समिति बनाई जाए और समिति की रिपोर्ट आने के बाद ही गिरफ्तारी होनी चाहिए, उससे पहले नहीं होनी चाहिए। इस साल 23 अप्रैल को Supreme Court ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
जस्टिस दीपक मिश्रा ने कहा कि हमें तीन पहलुओं पर विचार करना होगा। पहला ये कि क्या दो जजों की बेंच ने जो गाइडलाइंस को जारी किया, कानून के खालीपन को भरा है। दूसरा ये कि क्या बेंच का आर्टिकल 142 के तहत अपने विशेष अधिकार इस्तेमाल करके ये फैसला देना सही था। और तीसरा ये कि क्या इस फैसले ने 498 के प्रोविज़न को कमज़ोर किया है। केंद्र सरकार की ओर से पेश एएसजी नरसिम्हा ने कहा था कि Supreme Court का पिछले साल जुलाई का फैसला व्यवहारिक नहीं है और इसे लागू करना मुश्किल है। सुनवाई के दौरान दहेज उत्पीड़न यानी कि 498A के मामले में Supreme Court ने ये कहा था, इस मामले में गाइडलाइन कैसे बना सकते हैं। Supreme Court ने कहा कि 498A यानी कि दहेज उत्पीड़न को लेकर कानून पहले से ही है, ऐसे में जांच कैसे की जाए, इसको लेकर गाइडलाइन बनाने का आदेश कैसे दे सकते हैं। दहेज उत्पीड़न के मामले में जांच कैसे की जाएगी, ये जांच एजेंसी कानून के हिसाब से तय करेगी। Supreme Court उस याचिका पर सुनवाई कर रहा था जिसमें कि दहेज उत्पीड़न के मामलों में तत्काल गिरफ्तारी पर रोक के लिए Supreme Court के फैसले पर दोबारा से विचार करने की मांग की गई थी। गैर सरकारी संगठन न्यायधर का कहना है कि इससे महिलाओं को परेशानी हो रही है और फैसले के बाद कोई शिकायत नहीं आ रही है। Supreme Court ने अपने एक फैसले में कहा था कि दहेज उत्पीड़न को लेकर परिवार के सभी सदस्यों की तत्काल गिरफ्तारी नहीं की जानी चाहिए। केंद्र सरकार में Supreme Court में कहा कि वो कोर्ट के फैसले का अध्ययन कर रही है और विचार कर रही है कि इसे लागू कैसे किया जाए और इसका दहेज उत्पीड़न के मामलों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मानव अधिकार मंच नाम के एक एनजीओ ने Supreme Court में याचिका दायर करके मांग की थी कि कोर्ट को इसके संबंध में दूसरी गाइडलाइन बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि कोर्ट के फैसले के बाद दहेज उत्पीड़न का कानून कमज़ोर हुआ है। याचिका में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा है कि 2012 से 2015 के बीच बत्तीस हज़ार महिलाओं की मौत की वजह दहेज उत्पीड़न था। दहेज प्रताड़ना यानी कि भारतीय दंड संहिता IPC की धारा 498 के दुरुपयोग से चिंतित Supreme Court ने एक और अहम कदम उठाया था। Supreme Court ने हर जिले में कम से कम एक परिवार कल्याण समिति का गठन करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने साफ कहा है कि समिति की रिपोर्ट आने तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की जानी चाहिए। साथ ही इस काम के लिए सिविल सोसाइटी को शामिल करने के लिए कहा गया है। कोर्ट ने कहा कि देश के हर जिले में कम से कम एक परिवार कल्याण समिति बनाई जानी चाहिए। हर जिले की लीगल सर्विस अथॉरिटी के द्वारा ये समिति बनाई जाए और समिति में तीन सदस्य होने जरूरी हैं।
टाइम टू टाइम डिस्ट्रिक्ट जज द्वारा इस समिति के कार्यों का रिव्यू किया जाना चाहिए। समिति में कानूनी स्वयंसेवी, सामाजिक कार्यकर्ता और और रिटायर व्यक्ति, अधिकारियों की पत्नी आदि को शामिल किया जा सकता है। समिति के सदस्यों को गवाह नहीं बनाया जा सकता। साथ ही कोर्ट ने कहा कि धारा 498A के तहत पुलिस या फिर मजिस्ट्रेट तक पहुंचने वाली शिकायतों को इस तरह की समिति के पास रेफर कर दिया जाना चाहिए। एक महीने में समिति की रिपोर्ट देनी होगी और रिपोर्ट आने तक किसी की गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद रिपोर्ट पर जांच अधिकारी या फिर मजिस्ट्रेट को मेरिट के आधार पर विचार करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो Supreme Court के एक अहम फैसले पर, जिसमें कि IPC की धारा 498 में दोबारा से गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं, जिसमें कि कहा गया है कि दहेज प्रताड़ना के मामले में गिरफ्तारी होगी या फिर नहीं होगी, इसका फैसला पुलिस खुद से तय करेगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।